ओडिशा में हुए भयानक ट्रेन हादसे में मारे गए यात्रियों को भावपूर्ण श्रद्धांजलि देते हुए दलित पैंथर की ओर से राजन वाघमारे ने केंद्र एवं राज्य सरकार द्वारा मृतकों एवं घायलों को 10 लाख रुपए की निधि दिए जाने की मांग की है। राजन वाघमारे ने ये सवाल उठाया कि आज के इस अत्यंत आधुनिक काल में हाईटेक भारत के जमाने में इस तरह तीन ट्रेनों के आपस में टकरा जाने का ये हादसा चौंका देने वाला है। उन्होंने कहा कि इस परिस्थिति में मृतकों के परिवार को राज्य सरकार की तरफ से 5 लाख एवं केंद्र सरकार की ओर से 10 लाख रुपए निधि दी जानी चाहिए और जो लोग इस हादसे में जख्मी हुए हैं उन्हें भी 10 लाख की निधि सरकार द्वारा दी जाए। साथ ही उन्होंने कहा, इतने बड़े हादसे के जो भी जिम्मेदार है उन्हें तुरंत सरकार द्वारा निलंबित किया जाना चाहिए।
बालासोर ओडिसा या राज्यात रेल्वे अपघातामध्ये जे मृत्युमुखी पडलेत त्यांना रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडिया यांच्यातर्फे भावपूर्ण श्रद्धांजली. अत्यंत आधुनिक आजच्या या काळामध्ये भारत देश हाय हायटेककडे जात असताना अशा आद आधुनिक क्षेत्रामध्ये काम करत असताना भारत एका रेल्वेचा एवढा मोठा अपघात तीन ट्रेन एकमेकांना टकरावणे किंबहुना हे भारतातली पहिली घटना असावी असं मला वाटतो आहे. अशा परिस्थितीमध्ये जे मृत्युमुखी पडले त्यांना राज्य सरकारतर्फे पाच लाख रुपये आणि केंद्र सरकारतर्फे दहा लाख रुपये निधी द्यावं. आणि जे अपघात ठरलं जे इंज्युअर्ड झालेले आहेत त्यांनासुद्धा दहा लाख रुपये राज्य आणि केंद्र सरकार मिळून त्यांना निधी तातडीनं द्यावं. आणि या संदर्भात या घटनेमध्ये जे जे दोषी आहेत त्या सर्वांना तातडीनं आपण निलंबित करावं. मृत्युमुखी पडलेल्या कुटुंबियांना केंद्र सरकारने दखल घेऊन राज्य सरकारने त्याच्या दखलंदाजी घेऊन सरकारमध्ये कुटुंबातील एका सदस्यांना तातडीनं नोकरी द्यावी अशी आमची रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडियाच्या वतीनं मागणी आहे.
INBCN News के लिए राजकुमार मोहड़ के साथ अक्सा अंसारी की रिपोर्ट।